हसना बुरी बात नहीं है पर किसी पे हसना ये बुरी बात है मजा करना आपस में चलता है किसी से मजा करना ज़्यादा बुरी बात नहीं है पर किसी की जिन्दगी के साथ मजा कर देना ये ज़्यादा बुरी बात है खिलवार कर देना ये बुरी बात है लेकिन मजाख भी अपने से बढ़ों से नहीं होती है या तो बराबर या पिर ससुरा रहे हमें मजाख वहां चलेगी लेकिन कजो लोग अपने बापते मजाख कर रहे हैं उनbecि जिंदगी मजाख भन गई है है अपने पूजनिया लोगों से मजाक नहीं नहीं तो फिर मजाक नहीं रहेगी तुमारी जिंदगी मजाक बन जाएगी उपदेश कर रहे थे पिता मैं बीश में दुरोपदी हसी पिता मैं बीश में रुप गए उन्होंने का बेटा तु क्यों हसी है मुझे पता है दुरोपदी ने कहा अब ही पता लगयो वह से पहले से ही पता था आप मैं वह बात खोलू जो दुरोपदी क्यों है सिस्या खोलू जयना बोलने कर चुद बुरोपदेश करते करते यह कह रहे थे कि सामर्थवान व्यक्ति को अपने सामने अन्याए होते हुए नहीं देखना चाहिए अब आप समझे गए होंगे द्रोपधी क्यों है अब पिदा मैं बीश में कह रहे हैं कि ये बात मुझे पहले भी पता थी तो दूसरा प्रिश्न खड़ा हो गया कि फिर आप वा समय पे जब मेरी साड़ी खिच रही थी क्या आप सामर्थवान नहीं थे फिर आप क्यों बैठे रहे तब पिता मैं भीश मने इसका निराकरन किया कि बेटा बल होना एक बात है लेकिन बल का सदपयोग कहा होगा कैसे होगा इस बात का साहस और इस बात की समझ हमेशा बने रहना ये भगवान की क्रपा के उपर है समझ में आई बात बल होना अलग बात है लेकिन बल का उपयोग सदपयोग कब कहा और उसके लिए साहस पैदा होना ये हरे के बसकी बात नहीं है बोले मेरे जीवन में मैंने दुरियोधन का गलत अन खाया और उससे मेरी बुद्धी इतनी किम कर तब्य बिमूड हो गई कि वो निर्ने नहीं कर पाई कि मैं कहा करूं और कहा न करूं और इतनी देर में वो घटना घटेत हो गई इसलिए बिटा मैं कहने ही वाला था जब तक तु असे गई कि संसार में एक बार के लिए भूके रह लेना पर किसी दुरियोधन जैसे आजमी के घर का अन तो क्या पानी भी मत भी न नहीं तो आज पिता में भीश्मी की तरह है मेरे जैसो ब्रह्मचारी मेरे जैसो भगवान को भक्त मेरे जैसो प्रतग्या को पूरी करवी वारो फिर भी इस अन के दोस्त से बच नहीं पाया तो फिर हम तुम कौन से केत की मूली हैं हम जो अब पांडाल की बात कर रहा हूं है हम तुम कौन से केत की मूली हैं तो ऐसे के अन और जल से बचने की कोसिस करना जिनकी प्रवर्तियां दृयोधन जैसी हो जिनकी प्रवर्तियां खराब हो उनसे बचने की कोसिस करना पेता मैं भी इसम कह रहे हैं कि आज यदि तेरे को कोई उंगली लगा दे तो मैं अभी भी खड़ा हो करके मैं उसका बिरूद करने को तैयार हो जाओंगा तो बोले आज कैसे कर लेंगे जब बातना ना भयो तो बोले आज मेरे अरजुन के बाणों से वो खून दुरियोधन के अनका जो था वो निकल गया है और अब मैं उस रक्त से मुक्त हो गया हूं और आज मेरी बुद्धी ठीक ठीक काम कर रहे हैं लेकिन बादना बल तो था लेकिन सदवुद्धी नहीं रहे हैं उस समय काम नहीं क्या किम कर तब ये बिमूड हो गया मैं पिता मैं भीष्म के इस उपदेश को पा करके पांडव धन्य हुए भगवान चाते थे कि इन्हें उपदेश मिले उसके बाद भगवान वहां से बिदा हुए हैं जब भगव जी महाराज उत्तरा के गरव से जन्में थोड़े से बड़े भगवे और युदिश्टिव जी को बैराग्य होने लगा एक बात बताओं भहिया यह जो लडाई है ने लडाई युद्ध चाहें शरीर के इस तरफे हो चाहें मन के इस तरफे हो चाहें बिचारों के इस तरफे हो चाहें बुद्धी के इस तरफे हो युद्ध तो युद्ध है और युद्ध में जो किसी को मारता है वो भी मरता है और जो खुद मरता है वो भी मरता है बास समझ में आ रही है जब तक लड़ाई चल लेगे जब तक एक पार्टी में ते कोई मरे ओना और एक मरत खें भगदर मची आती है फिर पूरे खांदान का सूपड़ा मरे तो मरे और कोई हम पर मरेगा तो मरे दोनों तरफ ही गाटे का सौधा है तो युदिष्टिरी महराज रोज जब उन नारियों को देखते थे जिनके पति उस युद्ध में मर गई तो उन्हें देख करके रोना आता था युदिष्टिरी को कि मेरी बज़े से इसका पति मारा गया यदि मैं युद्ध न करता तो साइद आज वो जिन्दा होता और ये विचारी ऐसे न डोल नहीं होती है किसी मा को देखते हैं कि इसका बेटा उस युद्ध में मारा गया उसका भागीदार में हूँ क्योंकि मैंने युद्ध न किया वो तो निर्दोस्थ था जो कि बाय तो नो करी करनी थी तो नो कर था तो बाय तो लड़ाई करनी अती पर दोस्त तो हमारे हो नूँ ऐसे युदिश्टिर जी महराज देख देख करके बहुत रोते थे उन्हें रोज बैराग की होता था लेकिन वो इंतियार कर रहे थे जा राजे समारेवार और नेक बड़ो है जाए तो फिर मैं बैराग ले लूँ मैं घर परिवार को छोड़ तो परिश्टिर जी महराज नेक बड़े वह सोले सत्रे साल के तो युदिश्टिर जी ने बुला करके और पंडमों को सब को बुला करके प्रिस्ताव रखा कि वाई अब मेरो जा संसार मेरे अब को मन नहीं है अब मैं तो वेराग के लेना चाहता हूं मैं उत्तरा खंड को जाना चाहता हूं पहाड़ों में बनों में जंगलों में जाना चाहता हूं मुई मुक्त करो भाई तो यह जो पांचों पांडमों थे इनके बंसमेजे अकेलों ही बच्चो परिक्षित जो राजा बना तो फिर सब पांडमों ने मिलकर की परिक्षिजी को राज तिलक किया और पांच और पांड़ा उत्राखंड को गई है